Hello students, welcome to Jeevan classes. Polytechnic second year diploma के refrigeration and air conditioning fourth semester के सब्जेक्ट के बारे में बात करेंगे। लेक्चर नंबर थ्री होगा और चैप्टर नंबर टू वाष्प संपीड़न निकाय जो है Vapour compression system. तो दोस्तों आज का ये लेक्चर लेक्चर नंबर थ्री है। लेक्चर नंबर फ़र्स्ट और सेकंड जो स्टूडेंट्स नहीं देख पाए हैं वो स्टूडेंट्स डिस्क्रिप्शन में जाइएगा और वहाँ पर आप दोनों लेक्चर को वॉच कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से वहाँ पर समझाया गया है। तो चलिए स्टार्ट कर रहे हैं लेक्चर नंबर थ्री, वाष्प संपीड़न निकाय। यह चैप्टर नंबर टू है और इसको हम आज इस लेक्चर में समाप्त करेंगे। अगले लेक्चर में हम करेंगे इसके न्यूमेरिकल और सभी न्यूमेरिकल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, महत्वपूर्ण होंगे। तो बात कर रहे हैं जहाँ से हमने यहाँ से इसको रोका था लेक्चर नंबर टू में। देखिएगा कहाँ पर हमने रोका था, सरल संतृप्त चक्र में सुधार, इसकी हमने बात की थी। अब इसी से आगे हम बात करेंगे प्रसारण वाल्व एवं वाष्पित्र में फ्लैश चैम्बर को कैसे लगाना है। तो by introducing the flash chamber between the expansion valve and evaporator. तो यहाँ पर हम बात करें तो देखिए इसमें लिखा हुआ है कि हम जानते हैं कि जब संघनित्र, संघनित्र होता है जो कंडेंसर होता है, ठीक है, जब संघनित्र द्वारा निकले उच्च दाब द्रव रेफ्रिजरेंट को प्रसारक वाल्व द्वारा गुजारा जाता है तो तब कुछ द्रव रेफ्रिजरेंट इसमें से वाष्पित हो जाता है, ठीक है, वाष्पित हो गया। अब द्रव रेफ्रिजरेंट का यह जो आंशिक वाष्प फ्लैश कहलाता है, जो भी वाष्पित हुआ है, जितना भी भाग वाष्पित हुआ है वही क्या कहलाता है, वाष्प फ्लैश कहलाता है, ठीक है। अब देखिए आगे, हमें ज्ञात है कि जब प्रसारण के दौरान, जब प्रसारण के दौरान यानी कि जो एक्सपेंशन उसके दौरान जो वाष्प बनता है तो वह अनुपयोगी होता है, जिसके द्वारा किसी प्रकार का रेफ्रिजरेंट प्रभाव उत्पन्न नहीं करता है। जैसा हमें द्रव्य रेफ्रिजरेंट से प्राप्त होता है, जिसके अंदर ऊष्मा गुप्त ऊष्मा के रूप में निहित रहती है, गुप्त ऊष्मा के रूप में वहां पर मौजूद रहती है। इस उत्पन्न अनुपयोगी वाष्प को हम वाष्पित्र से होते हुए सीधे कहां पर ले जाते हैं, संपीड़क के सेकेंड, संपीड़क के सेक्शन भाग में प्रवेश कराते हैं। और इस प्रक्रम को क्रियान्वित करने के लिए हम प्रसारण वाल्व द्वारा यानी कि एक्सपेंशन वाल्व द्वारा वाष्पित्र के बीच में फ्लैश चैम्बर का प्रयोग करते हैं। यह फ्लैश चैम्बर एक कुचालक पात्र, जिसको बोलते हैं इंसुलेटेड कंटेनर, यह होता है जो अभिकेंद्रीय बल, जिसको इंग्लिश में बोल रहे हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, इसकी सहायता से द्रव एवं वाष्प को अलग कर देता है और जिससे वाष्पित्र से गुजरने वाले रेफ्रिजरेंट का द्रव्यमान कम हो जाता है। अब देखिए, माना जो हमारे पास M1 है, ये M1 है, M1 द्रव रेफ्रिजरेंट का द्रव्यमान जो वाष्पित्र को प्रभावित किया जाता है, हमने यह माना है। और M2 को माना हमने द्रव एवं वाष्प रेफ्रिजरेंट का द्रव द्रव्यमान जो या तो संघनित्र में प्रवाहित हो या तो प्रसारण वाल्व से निकल रहा हो। तो M2 तो हो गया ये और M1 हो गया हमारे पास द्रव रेफ्रिजरेंट का द्रव्यमान जो वाष्पित्र को प्रभावित किया जाता है।
अब यहाँ पर फिगर के माध्यम से समझिएगा, देखिए यहाँ पर है ये एक्सपेंशन वाल्व, ठीक है, ये है हमारे पास संघनित्र। देखिए संघनित्र से दे यहाँ पर आप ध्यान से देखिएगा कि ये वाष्पित्र है, ठीक है, वाष्पित्र से होते हुए यहाँ पर ये जाता है संपीड़क में, और ये यानी कि कंप्रेसर में, कंप्रेसर से निकल कर जब ये कंप्रेस होता है, कंप्रेसर से निकल कर आता है ये संघनित्र में, ठीक है, संघनित्र से होते हुए ये एक्सपेंशन वाल्व में जाता है और फिर यह साइकिल जो है इसी तरीके से चलती रहती है। तो यह होता है हमारा फ्लैश चैम्बर, यानी कि जो प्रसारण वाल्व एवं वाष्पित में फ्लैश चैम्बर को कैसे लगाते हैं। तो देखिएगा यहाँ पर ये संघनित्र लगा हुआ होता है, ये वाष्पित्र होता है, ये संपीड़क होता है और यह एक्सपेंशन वाल्व है। तो इस तरीके से हम इसको जो है मैनेज करते हैं। फ्लैश चैम्बर द्वारा ली गई जो ऊष्मा है वो फ्लैश चैम्बर द्वारा निकाली गई ऊष्मा के बराबर होती है। तो M two H four equal to M one H F four one plus M two minus M one H one होगा, ठीक है। यानी कि यहाँ हमने जो एम वन माना था वो क्या है, द्रव रेफ्रिजरेंट का द्रव्यमान है जो वाष्पित्र को प्रभावित किया जाता है, और एम टू जो है वो द्रव्य एवं वाष्प रेफ्रिजरेंट का द्रव्यमान है जो या तो संघनित्र में प्रवाहित होगा या फिर प्रसारण वाल्व से निकलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर एम टू कॉमन लिया हमने, देखिए इस भाग को ले लिया और यहाँ से एम टू एच वन आएगा, एम टू एच सॉरी जो हमारे पास एम टू एच वन है वो आएगा। तो यहाँ पर हम जब इसको ले जाएंगे तो एम टू कॉमन आ जाएगा दोनों में से और H one minus H four आएगा। यहाँ पर एम वन कॉमन रहेगा तो H one minus H F four one आ जाएगा। तो एम वन इक्वल टू क्या होगा, यहाँ पर ये इसके नीचे आ जाएगा यहाँ पर, तो H one minus H four upon H one minus H four sorry H F four one. कैसे ये कैसे आया देखिएगा, यहाँ पर हमने जो है एम वन की वैल्यू निकाली है, तो ये जो भाग है ध्यान से देखिएगा, इसको हम मिटा देते हैं एक बार, इसको देखिएगा आप ध्यान से, ये जो हमारे पास पार्ट है इसको हमने इसके नीचे लिया है, ठीक है। जब तक हमने एम वन की वैल्यू निकली तो एम वन हमने यहाँ लिखा और M two H one minus H four upon H one minus H F four one. तो M one equal to M two H one minus H F three. देखिए एच एफ थ्री क्यों, क्योंकि एच फोर ही हमारे पास क्या है, एच एफ थ्री के बराबर हो, ठीक है। तो एच फोर को हम एच एफ थ्री के बराबर लिखेंगे तो हमारे पास आएगा H one minus H F three upon H one minus H F four one. Clear. तो फ्लैश चैम्बर द्वारा ली गई ऊष्मा इक्वल टू फ्लैश चैम्बर द्वारा निकाली गई ऊष्मा यह होती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिगर की सहायता से जिसमें ये फिगर को मैनेज किया गया है, ठीक है। यानी कि ली गई ऊष्मा बराबर दी गई ऊष्मा, इस तरीके से ये फ्लैश चैम्बर में आती है, ठीक। तो हमने इसी फॉर्मूले से निकाला कि फ्लैश चैम्बर द्वारा ली गई ऊष्मा यानी कि जो ऊष्मा ली गई है, ठीक है, और जो ऊष्मा निकल रही है वो दो इसके बराबर होगी, ठीक।
एक बार फिर से देखिएगा, ये फ्लैश चैम्बर है, ये इससे उष्मा निकल रही है और यहाँ से ये उष्मा इसमें आ रही है। तो ये जो उष्मा निकल रही है ये जो है दी गई उष्मा के बराबर होगी, ठीक। तो इसीलिए हमने लिखा कि इस फ्लैश चैम्बर द्वारा ली गई उष्मा, जो उष्मा ली जा रही है और फ्लैश चैम्बर द्वारा दी गई उष्मा, जो निकली गई उष्मा है वो है ये दोनों होगा। क्लियर, देख लीजिएगा एक बार। अब बात करते हैं नेट रेफ्रिजरेशन प्रभाव, जिसको हम बोलते हैं आर ई। तो नेट रेफ्रिजरेशन प्रभाव क्या होगा, R E equal to M one H one minus H F four one. तो आर ई इक्वल टू, अब देखिएगा एम टू, जब हम एम वन की वैल्यू रखेंगे तो एम वन की वैल्यू क्या है, ये है M two H one minus H F three upon H one minus H F four one. Clear, और H one minus H F four one. R E equal to कितना हो जाएगा, अब दोनों के ये कैंसिल आउट हो जाएंगे तो H one minus H F three. तो संपीड़क द्वारा कार्य भी देख लेंगे तो W equal to M two H two minus H one. अब देखिएगा संपीड़क द्वारा कार्य, संपीड़क द्वारा कार्य कैसे, ये हम मान रहे हैं। एक बार ध्यान से देखिएगा, इस फिगर में हम जो है इसमें एम वन एम टू जो भी है उसको हम एक बार लिख देते हैं। देखिए जो फ्लैश चैम्बर द्वारा ली गई उष्मा है तो एम टू एच फोर आ जाएगा, यानी कि ये है एम टू और एच फोर, ठीक, जो इसके द्वारा ये ली गई है। अब हम बात करेंगे तो जो इसके द्वारा निकाली गई तो M one H F four one और एम टू एच, जो हमारे पास M two minus M one है और एच वन है, तो वो हमारे पास ये निकले हुए हैं दोनों, ठीक है। अब बात करें हम संपीड़क की, तो संपीड़क का जो कार्य है उसको कैसे निकालेंगे, W equal to M two H two minus H one. तो W equal to M two H two minus H one, यानी कि जो इसमें कार्य है इसके द्वारा किया गया कार्य जो यहाँ से निकला एम टू, देखिए M two H two minus H one, यानी कि M two H two minus H one कैसे यहाँ से आए, तो ये जो हुआ ये तो हुआ एम टू, तो M two H two minus H one है, तो एच वन यहाँ पर है और एच टू यहाँ पर है, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से लिखा H two minus H one. तो देखिए सी ओ पी क्या होगा, आर ई अपॉन डब्ल्यू होता है, और डब्ल्यू की वैल्यू हमारे पास क्या है, जो संपीड़क द्वारा किया गया कार्य है W equal to M two H two minus H one. तो सी ओ पी हमारे पास हो जाएगा आर ई अपॉन डब्ल्यू। अब आर ई की वैल्यू क्या है, आर ई की वैल्यू हमारे पास M two H one minus H F three और डब्ल्यू की वैल्यू हमारे पास M two H two minus H one. तो हमारे पास सी ओ पी की वैल्यू क्या हो जाएगी, सी ओ पी की वैल्यू सीधी सीधी हो जाएगी H one minus H F three upon H two minus H one, क्योंकि एम टू से एम टू हमारे पास कैंसिल आउट हो रहा है।
क्लियर है? चलिए आगे। अब देखिए बात करते हैं प्रेशर एंट्रोपी, जो डायग्राम है। तो प्रेशर एंट्रोपी डायग्राम में क्या होगा, देखिए वन से टू तक जो है ये क्या होता है, संपीड़क यानी कंप्रेस होता है, ठीक है। इसके बाद अब देखिए जब ये कंप्रेस होगा तो इसका मतलब क्या है, प्रेशर इंक्रीज होगा और एंट्रोपी भी कुछ हद तक इंक्रीज होगी, ठीक है। अब यहाँ पर जब ये टू से थ्री स्टेप चलेंगे तो क्या होगा, प्रेशर घटता है, जो इसमें कंडेंस होती है गैसेज, यानी कि संघनित्र में जाता है जो इसको ठंडा करता है, ठीक है। अब इसके बाद देखिए जब ये संघनित्र में जाता है, कंडेंस होती है, तो ये जो है एंट्रोपी को डिक्रीज कर देती है और प्रेशर को भी कुछ हद तक डिक्रीज करती है, ठीक है। लगभग प्रेशर कांस्टेंट हम मानते हैं। अब इसके बाद जब हम यहाँ पर प्रेशर देखिए, यहाँ पर पूरा प्रेशर जो है एकदम से घट रहा है, जबकि एंट्रोपी कांस्टेंट है, एंट्रोपी कांस्टेंट है, प्रेशर घट रहा है, जिसमें ये एक्सपेंशन हो रहा है, ठीक है। तो याद रखिएगा संपीड़क में प्रेशर एंट्रोपी दोनों बढ़ते हैं और संघनित्र में प्रेशर जो है लगभग कांस्टेंट रहता है, कुछ हद तक घटता है, जबकि एंट्रोपी जो है वो घटती है। अब इसी तरीके से यहाँ पर जब यह प्रसारण यानी कि एक्सपेंशन वॉल्व में जाता है तो यहाँ से प्रेशर जो है घटता है और एंट्रोपी वहाँ पर कांस्टेंट रहती है। अब यहाँ पर जब यह है फोर और वन साइकिल चलेगी तो फोर और वन स्टेप में क्या होगा, ये वाष्पित्र में जाएगा, यानी कि फिर से ये गैसेस में तब्दील हो जाएगा, बदल जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर ये होता है। क्लियर। चलिए अब देखिए सीओपी हमने बताया था M two H one minus H F three upon M two H two minus H F one, ठीक है, यानी कि M two H two minus H one इस तरीके से बताया था। तो एम टू से एम टू कैंसिल किया गया और C O P equal to H one minus H F three upon H two minus H one आ गया, ठीक है। तो संपीड़क को चलाने के लिए आवश्यक शक्ति कितनी हो जाएगी, तो पावर जो होती है वो पावर कहलाएगी M two H two minus H one और अपॉन में सिक्सटी किलो वाट। क्यों? क्योंकि जो संपीड़क द्वारा किया गया कार्य है वह हो जाएगा और अपॉन में हो जाएगा सिक्सटी, क्योंकि किलो वाट में हमें बदलना है। तो P equal to M two H two minus H one upon sixty, इस फॉर्मूले को याद रखेगा, किलो वाट में होता है। अब बात करते हैं पूर्व शीतलक, पूर्व शीतलक या एक्यूमुलेटर के प्रयोग द्वारा हमें जो है किस तरीके से रेफ्रिजरेंट को वाष्पन करना पड़ता है। तो देखिए by using the accumulator of the pre cooler, तो कभी-कभी द्रव्य रेफ्रिजर-, द्रव्य रेफ्रिजरेंट को वाष्पित्र से प्रभावित करने के पश्चात हम क्या करते हैं, रेफ्रिजरेंट का संपूर्ण वाष्पन नहीं हो पाता, ऐसा हमें देखने को मिलता है। कभी-कभी द्रव्य रेफ्रिजरेंट को वाष्पित्र से प्रभावित करने के पश्चात भी रेफ्रिजरेंट का संपूर्ण वाष्पित्र नहीं हो पाता। संपूर्ण वाष्पन हो नहीं पाता, यानी कि पूरी तरीके से वाष्प नहीं बनता है। अब यदि संपीड़ जो हमारे पास कंप्रेसर है, संपीड़क है, उसमें द्रव्य रेफ्रिजरेंट के साथ वाष्प रेफ्रिजरेंट को भी प्रवाहित किया जाता है तो संपीड़क को अलग से कार्य करना पड़ता है उसको कंप्रेस करने के लिए। जैसे वाष्पन एवं द्रव रेफ्रिजरेंट के तापमान में वृद्धि, इस तरीके से ये कार्य करना पड़ेगा और यह क्रिया संपीड़क के सामान्य कार्य प्रणाली को भी प्रभावित कर देती है। अब उपरोक्त कठिनाई को दूर करने के लिए एक कुचालक पात्र जिसे एक्यूमुलेटर कहते हैं या प्री कूलर कहते हैं, उसका हम प्रयोग करते हैं जिससे कि यह कठिनाई हमें न झेलनी पड़े। क्लियर? आगे एक्यूमुलेटर प्रसारण वाल्व से द्रव एवं वाष्प रेफ्रिजरेंट के मिश्रण को प्राप्त करता है तथा वाष्पित्र को केवल द्रव्य रेफ्रिजरेंट प्रवाहित करता है, जैसा कि फ्लैश चैम्बर विधि में किया गया था। वाष्पित्र से जो डिस्चार्ज होता है उसे पुनः एक्यूमुलेटर में भेज दिया जाता है, जिससे संपीड़क में द्रव के प्रवेश वाष्प यानी कि जो हमारे पास संपीड़क है उसमें द्रव के प्रवेश को वर्जित किया जाता है, यानी कि रोक दिया जाता है। अतः एक्यूमुलेटर शुष्क एवं संतृप्त वाष्प ही संपीड़क को प्रभावित करता है। एक द्रव्य पंप को निकाय में जोड़ा जोड़ दिया जाता है, जिससे कि वाष्पित्र में रेफ्रिजरेंट के प्रवाह को सुचारू रूप से बनाए रखा जा सके और हमारा सिस्टम जो है वो प्रभावित न हो। ठीक है, इस तरीके से देखिएगा, इसको ध्यान से देखिएगा, इस तरीके से इसको हम बनाएंगे। देखिए यहाँ से वाष्पित्र से होकर के, वाष्पित्र से होकर के एम डैश जाएगा और एम वन यहाँ पर मान लिया हमने ये प्रवेश किया, एक्यूमुलेटर लगाया हुआ है, एक्यूमुलेटर से यानी कि जो भी वाष्प है वो निकल करके संपीड़क में जाएगी। संपीड़क क्या करेगा, इसको जो है संपीड़ित करेगा और संपीड़ित करने के बाद जो है संघनित्र में प्रवेश करेगी। संघनित्र में प्रवेश करने के बाद कहाँ पर जाती है, प्रसारण वाल्व में। प्रसारण वाल्व से निकलने के बाद फिर से ये एक्यूमुलेटर में प्रवेश करेगी। एक्यूमुलेटर कहाँ पर पहुंचाएगा, द्रव्य पंप में, और द्रव्य पंप में फिर से वाष्पित्र में जाएगी। ये इस तरीके से साइकिल जो है ये चलती रहती है। ठीक है, ये प्रोसेस आप समझ गए होंगे। देखिए यहाँ पर आप इस फिगर को देखिएगा, ये जो है एंथैल्पी और प्रेस जो दाब है, एंथैल्पी और दाब ये फिगर है। तो आप देखिएगा फर्स्ट स्टेप में क्या हुआ, संपीड़क यानी कि जो यहाँ से इसको संपीड़ित किया, अगर हम देखें तो फर्स्ट से सेकंड इसको जो है संपीड़ित किया। अब देखिए अगर हम देखें तो वन डैश और वन, ये जो स्टेप है प्रेशर कांस्टेंट और एंथैल्पी को यहाँ पर बढ़ावा मिल रहा है। ठीक है, फिर वन से टू जब चले तो हमें, हमने देखा कि प्रेशर और एंथैल्पी दोनों ही इंक्रीज हो रहे हैं, लेकिन संपीड़क के जब यह जो है संपीड़क में आता है, ठीक है, यहाँ से एक्यूमुलेटर से जाएगा, एक्यूमुलेटर से संपीड़क में जा रहा है, लेकिन जब ये संपीड़क में आ जाता है, संपीड़क जब अपना कार्य करता है तो वो क्या होता है कि दाब को कांस्टेंट करता है और एंथैल्पी को डिक्रीज कर देता है, ठीक है। और इसी के साथ जो है प्रसारण होता है, जब फिर ये संपीड़क से निकल करके प्रसारण वाल्व में जाता है तो उसमें जो है दाब को बिल्कुल कम कर दिया जाता है और कम करने के बाद जो एंथैल्पी को कांस्टेंट रखा जाता है, एंथैल्पी कांस्टेंट पर दाब को डिक्रीज कर दिया जाता है और प्रसारण वाल्व के बाद यह फिर से वाष्पित्र में जाता है और फिर से संपीड़क यानी कि एक्यूमुलेटर में होते हुए संपीड़क में पहुंचता है, ठीक है। चलिए अब देखिए, माना हमने कि M1 द्रव्य रेफ्रिजरेंट का द्रव्यमान जो वाष्पित्र को प्रभावित किया जाता है वो M2 संघनित्र में प्रवाहित होने वाले रेफ्रिजरेंट का द्रव्यमान है, यानी कि M2 संघनित्र में प्रभावित होने वाले द्रव रेफ्रिजरेंट का द्रव्यमान और M1 जो है वो द्रव रेफ्रिजरेंट का द्रव्यमान है जो वाष्पित्र को प्रभावित किया जाता है, ठीक है। आप फिगर में देखिएगा, जो वाष्पित्र को प्रभावित किया यानी कि प्राप्त हो रहा है वो है M2 और यहाँ से जो यहाँ से निकल कर के संघनित्र में जा रहा है वो है हमारे पास M1, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं, देखिए तो M1 हो गया द्रव रेफ्रिजरेंट का द्रव्यमान जो वाष्पित्र को प्रभावित करता है और M2 संघनित्र में प्रवाहित होने वाले रेफ्रिजरेंट का द्रव्यमान है जो संघनित्र से निकल रहा है, ठीक है। अब देखिए एक्यूमुलेटर द्वारा ऊष्मा ग्रहण जितनी हुई है वही हमारे एक्यूमुलेटर द्वारा ऊष्मा को निष्कासित किया जाता है, कोई भी इसका लॉसेस नहीं माना जाता। तो देखिए M two H four plus M one H one one हो जाएगा और इक्वल टू में M two H two plus M one H F four one. तो यहाँ से हम जब एम वन कॉमन लेंगे इसको और इसको लेकर के, तो क्या हो जाएगा हमारे पास एच वन डैश और ये माइनस का इधर आएगा तो माइनस के एच एफ फोर वन हो जाएगा इक्वल टू, जब इस एम टू को इधर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा M two H one minus H four हो जाएगा, ठीक है। तो M one equal to M two H one minus H four upon H one one minus H F four one. तो यहाँ से एम टू जब आएगा एच, तो देखिए एच फोर को हमने क्या लिखा एच एफ थ्री, तो यानी कि H one minus H F three upon H one one minus H F four one. Net refrigeration effect क्या होता है, यहाँ पर R E equal to M one H one one minus H F four one. अब देखिए समीकरण एक से हम लिखेंगे यहाँ पर कि एम टू और यहाँ से देखिए एम वन का वैल्यू हमारे पास M two H one minus H F three upon H one one minus H F four one, ये हमने रख दिया। अब ये आया हमारे पास टोटल इधर H one one minus H four one. तो यहाँ से देखिएगा इससे हम इसको कैंसिल आउट कर देते हैं तो M two minus H one minus H F three ये आ जाएगा नेट रेफ्रिजरेशन इफेक्ट। संपीड़क का कार्य निकालना होगा तो फॉर्मूला हमारे पास वही होता है W equal to M two H two minus H one, ठीक है। सी ओ पी की बात करेंगे तो आर ई अपॉन डब्ल्यू, तो आर ई की वैल्यू हमारे पास है M two M two H one minus H three और डब्ल्यू की वैल्यू हमारे पास है M two H two minus H one. तो सी ओ पी कितना हो जाएगा H one minus H F three upon H two minus H one.
संपीड़क को चलाने के लिए आवश्यक शक्ति कितनी होगी? P equal to M two H two minus H one, यानी कि जो हमारे पास W होता है उसके ऊपर हम सिक्सटी करेंगे तो किलोवाट में अपना हमारा आंसर आ जाएगा। तो इसको हमने यहाँ पर रखा, क्लियर, यानी कि W अपॉन सिक्सटी। अब बात करते हैं वाष्प रेफ्रिजरेंट की सहायता से द्रव्य रेफ्रिजरेंट को ठंडा करना कैसे किया जाता है, by subcooling the liquid refrigerant by the vapour refrigeration. ठीक है, तो यहाँ पे देखिएगा, हम जानते हैं कि संपीड़क से निकलने वाले द्रव रेफ्रिजरेंट का तापमान वाष्पित्र से निकलने वाले रेफ्रिजरेंट के तापमान से उच्च होता है और संघनित्र से निकलने वाले द्रव्य रेफ्रिजरेंट को उष्मा विनि विनियमित्र की सहायता से, ठीक है, उष्मा विनियमित्र की सहायता से पुनः ठंडा किया जाता है और उष्मा में द्रव्य रेफ्रिजरेंट उसकी उष्मा को वाष्प रेफ्रिजरेंट को प्रभावित करता है, जिससे दक्षता में वृद्धि होती है, दक्षता इफिशियंसी में वृद्धि होती है। ठीक है, देखिएगा जो उष्मा विनियमित्र है ये किस तरीके से काम करता है, यहाँ से देखिएगा वाष्पित्र से निकल कर के M1 जो है उष्मा विनियमित्र में जाएगा। यहाँ से क्या होता है कि देखिए हमने अभी बताया था कि जो उष्मा विनियमित्र है, देखिए संघनित्र से निकलने वाले द्रव्य रेफ्रिजरेंट को उष्मा विनियमित्र की सहायता से पुनः ठंडा किया जाता है और विनियमित्र की द्रव्य रेफ्रिजरेंट अपनी उष्मा को वाष्प रेफ्रिजरेंट को प्रभावित करता है। अब यहाँ से देखिए वाष्पित्र से निकल करके उष्मा विनियमित्र में यहाँ पर ये जाएगा और जब ये लिक्विड रेफ्रिजरेंट यहाँ पर जाएगा तो ये इसको जो है संपीड़क में भेजेगा, संपीड़क यहाँ पर इसको संपीड़ित करेगा और इसको कहाँ पर भेजेगा, संघनित्र में। संघनित्र इसको ठंडा करेगा, ठंडा करने के बाद फिर से ये उष्मा विनियमित्र में भेजेगा और यह भेजता है सीधा प्रसारण वाल्व में। ठीक है, और जब ये प्रसारण वाल्व में जाएगा तो प्रसारण वाल्व क्या करता है, इसको दाब को घटा देता है, डिक्रीज कर देता है और ये जाएगा सीधा वाष्पित्र में। ठीक है, तो ये साइकिल जो है इस तरीके से चलती रहती है। क्लियर। अब देखिए प्रसारण वाल्व द्वारा निकलने वाले द्रव्य रेफ्रिजरेंट की सहायता से संघनित्र से निकलने वाले द्रव्य रेफ्रिजरेंट को ठंडा करना कैसे किया जाता है, आइए देखिए। यहाँ पर आप ध्यान से देखिएगा कि जो ऊष्मा विनियमित्र है वो यहाँ पर वाष्पित्र से पहले ही लगा हुआ है। ठीक है, यानी कि वाष्पित्र से कोई भी जो द्रव्यमान है वो नहीं जा रहा है, सीधा प्रसारण वाल्व से होकर के यह जाएगा ऊष्मा विनियमित्र में और ऊष्मा विनियमित्र जो भेजेगा सीधा कहाँ पर भेज रहा है, वह भेज रहा है संपीड़क में। ठीक है, संपीड़क में भेज रहा है, संपीड़क में भेजने पर ये संपीड़ित करेगा और उसी संघनित्र में जाएगा, ठंडा होकर के ये फिर से कहाँ पर आएगा, ऊष्मा विनियमित्र में जाएगा। ठीक है, यहाँ से निकलने के बाद प्रसारण वाल्व में जाएगा। ठीक है, प्रसारण वाल्व में जाकर के दाब को घटे घटाएंगे, दाब को घटाने पर यह है जो है द्रव और उस वाष्प दोनों में बदल जाएगा, तो वाष्पित्र में जाएगा, वाष्पित्र में जाकर के ये M2 इधर पहुंचा देगा। ठीक है, और ये जो द्रवित भाग है वो ऊष्मा विनियमित्र में जाता है, वाष्पित भाग जो है वो वाष्पित्र में जाता है। ठीक है, क्लियर।
चलिए, अब देखिए हम जानते हैं कि संपीड़ित से निकल, संपीड़न से निकलने वाले द्रव्य रेफ्रिजरेंट का तापमान वाष्पित्र से निकलने वाले रेफ्रिजरेंट के तापमान से उच्च होता है, ज़्यादा होता है। संघनित्र से निकलने वाले द्रव्य रेफ्रिजरेंट को ऊष्मा विनियमित्र की सहायता से पुनः ठंडा किया जाता है और जिसे द्रव्य रेफ्रिजरेंट के साथ प्रसारक वाल्व को भेज दिया जाता है। ठीक है, अब बात करेंगे यौगिक वाष्प संपीड़न रेफ्रिजरेशन निकाय के बारे में, compound vapour compression refrigeration system. देखिए कभी-कभी यह आवश्यक हो जाता है कि वाष्प रेफ्रिजरेंट को अति उच्च दाब पर निष्कासित किया जाता है। ठीक है, तो ऐसी परिस्थिति में तो या तो केवल क्या होता है, एकल चरण संपीड़क का प्रयोग किया जाता है, या फिर जिसका दाब अनुपात संघनित्र एवं वाष्पित्र के बीच जो है अति उच्च रखा जाए, इसके लिए इसका प्रयोग करते हैं। ठीक है, एक बार और देखिएगा, यौगिक वाष्प संपीड़न रेफ्रिजरेशन निकाय, compound vapour compression refrigeration system. तो कभी-कभी यह आवश्यक हो जाता है कि वाष्प रेफ्रिजरेंट को अति उच्च दा, उच्च दाब पर निष्कासित किया जाए, तो ऐसी परिस्थिति में या तो एकल चरण संपीड़क का प्रयोग किया जाए, या फिर जिसका दाब अनुपात संघनित्र एवं वाष्पित्र के बीच हो, जिसका जो वाष्पित्र के बीच अति उच्च रखा जाए दाब, उसका प्रयोग किया जाए। ठीक है, दाब अनुपात जो है वो अति उच्च रखा जाए, ज़्यादा रखा जाएगा, तब उसका हम उपयोग करेंगे। ठीक है, या फिर क्या करना होता है कि रेफ्रिजरेंट का संपीड़क कई चरणों में विभक्त कर दिया जाए, और जो रेफ्रिजरेंट का संपीड़न कई चरणों में विभक्त करने के लिए दो या दो से अधिक संपीड़क को श्रेणी में जोड़ दिया जाता है, यानी कि श्रेणी क्रम में जोड़ दिया जाता है। तो इस प्रकार का संपीड़न जिसमें दो या दो से अधिक संपीड़क का प्रयोग किया जाता है, वह यौगिक या फिर बहुचरण संपीड़न कहलाता है। यानी कि सीधा सीधा डेफिनेशन एक बन जाता है कि यौगिक संपीड़न क्या कहलाता है, यौगिक संपीड़न किसे कहते हैं। तो जिसमें दो या दो से अधिक संपीड़क का प्रयोग हो वही यौगिक संपीड़न कहलाता है या फिर बहुचरण संपीड़क कहलाता है। तो यौगिक बहुच यौगिक बहुचरण संपीड़क में मध्य शीतलन, मध्य शीतलन यानी कि इंटरकूलर का प्रयोग किया जाता है। आइए देखते हैं। देखिए, और क्यों किया जाता है, क्योंकि हम जानते हैं कि रेफ्रिजरेशन निकाय का निष्पादन गुणांक रेफ्रिजरेशन प्रभाव एवं संपीड़न कार्य का अनुपात होता है। अतः निष्पादन गुणांक में बढ़ोतरी के लिए या तो रेफ्रिजरेशन प्रभाव को बढ़ाया जाए या तो संपीड़न कार्य को कम किया जाए। अतः वाष्प संपीड़न निकाय में संपीड़न कार्य को कम करने के लिए रेफ्रिजरेंट को संतृप्त वाष्प रेखा पर संपीड़ित किया जाएगा और उपरोक्त को प्राप्त करने के लिए हम संपीड़न कार्य को मध्य शीतलक की सहायता से दो या फिर दो से अधिक चरणों में विभक्त कर लेते हैं जब हमें यह प्राप्त होता है। बात करते हैं बहुचरण संपीड़न विधि से क्या-क्या लाभ हैं, advantage of multi stage compression system, यानी कि प्रमुख लाभ जो है वो निम्नलिखित है। क्या-क्या है? पहला है समान दाब पर रेफ्रिजरेंट का प्रति किलोग्राम पर कार्य की कमी होती है, यानी कि जो समान दाब पर रेफ्रिजरेंट का कार्य है वह प्रति किलोग्राम कार्य में कम हो जाता है, जिससे निष्पादन गुणांक बढ़ जाता है। समान दाबानुपात पर आप आपतनिक दक्षता में वृद्धि होती है और यह लीकेज हानि को कम करता है। यह समान टॉर्क देता है जिसके हल्के एवं छोटे साइज के फ्लाईव्हील की आवश्यकता होती है। यह प्रभावी स्नेह प्रणाली जो स्नेहक होता है उसके प्रणाली प्रदान करता है, क्योंकि तापमान रेंज निम्न रहे, क्योंकि यह स्नेहक का काम भी करता है। यह संपीड़क के लागत को कम करता है और सिलेंडर के साइज को संयोजित किया जा सकता है। इससे जो सिलेंडर का साइज है उसको भी संयोजित कर सकते हैं। यौगिक वाष्प संपीड़न निकाय के प्रकार कौन-कौन से हैं, कैसे यह बताए जाते हैं, आइए देखते हैं। यौगिक वाष्प संपीड़न निकाय के प्रकार, पहला है दो चरण संपीड़न द्रव्य मध्य शीतलक के साथ, और दूसरा है दो चरण संपीड़न जल मध्य शीतलक के साथ, थर्ड है दो चरण संपीड़न जल मध्य शीतलक द्रव्य सबकूलर एवं द्रव्य फ्लैश चैम्बर के साथ, और लास्ट है हमारे पास दो, ये लास्ट नहीं है, चौथा है दो चरण संपीड़न जल मध्य शीतलक द्रव्य सबकूलर एवं फ्लैश चैम्बर के साथ। नेक्स्ट है तीन चरण संपीड़न फ्लैश चैम्बर के साथ, और सिक्स टाइप है तीन चरण संपीड़न जल मध्य शीतलक के साथ, और लास्ट है तीन चरण संपीड़न फ्लैश मध्य शीतलक के साथ। तो ये थे हमारे पास यौगिक वाष्प संपीड़न के निकाय के प्रकार, ठीक है। और ये सात प्रकार बताए गए हैं, तो इनको आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो यहीं पर यह वीडियो समाप्त होती है और इस चैप्टर को हमने यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है। अब इसके न्यूमेरिकल की बात करेंगे। अगर इसमें न्यूमेरिकल हमें मिलते हैं तो ज़रूर हम इसके न्यूमेरिकल आपको कराएंगे, जो भी इंपॉर्टेंस होंगे। यदि इसके इंपॉर्टेंस न्यूमेरिकल नहीं है तो इसमें कोई न्यूमेरिकल नहीं है, आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यूमेरिकल के साथ, और अगला नेक्स्ट चैप्टर हम इसको स्टार्ट कर देंगे। तो thank you, thanks for watching. जो स्टूडेंट्स हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन अपने मोबाइल पर पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करके रखें।